नमस्कार, आप देख रहे हैं news 31 और मैं हूँ आपके साथ किरण। Uttarakhand के बागेश्वर जिले के सिमगड़ी उपडाकघर में करोड़ों की धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। यहाँ 1500 से अधिक खाता धारकों की जीवन भर की जमा पूंजी गायब हो गई है। ये घटना तब उजागर हुई जब खाता धारकों ने अपनी पासबुक ऑनलाइन चेक कराई। इस दौरान पता चला कि खातों में जमा की गई राशि गायब है। मिली जानकारी के अनुसार ये मामला तब सामने आया जब पोस्टमास्टर अचानक फरार हो गया। बता दें, खाताधारक जब कमेड़ी देवी पोस्ट ऑफिस पहुँची और अपनी जमा राशि की जानकारी ली तो उन्होंने देखा कि उनकी पासबुक में लाखों रुपए की जमा राशि थी, लेकिन ऑनलाइन चेक करने पर केवल मामूली राशि दिखाई दी। आपको बता दें, बुजुर्ग शारदा देवी जिन्होंने चार साल में दो लाख की बचत की थी, अब उनके खाते में मात्र दो हजार रुपए बचे हैं। साथ ही राकेश राठौर जिन्होंने बारह लाख की एफडी की थी, उनके खाते में शून्य दिखाई दे रहा है। इतना ही नहीं, बल्कि जब अन्य खाता धारकों ने ऑनलाइन अपने पैसे चेक किए तो किसी के खाते में बारह रुपए तो किसी के खाते में जीरो बैलेंस था। धीरे धीरे ये खबर आसपास के इलाकों में आग की तरह फैल गई। वहीं इस धोखाधड़ी की जानकारी मिलने पर ग्रामीणों में आक्रोश फैल गया और लोग मौके पर एकत्रित हो गए। साथ ही इस मामले की सूचना पुलिस को दी गई, जिसके बाद पुलिस टीम मौके पर पहुँची। हालाँकि स्थानीय लोगों ने सीबीआई जांच की मांग की है और आरोप लगाते हुए कहा कि उन्हें धोखे में रखा गया और उनकी मेहनत की कमाई हड़प ली गई। वहीं स्टेशन ऑफिसर खुशवंत सिंह का कहना है कि स्थिति को गंभीरता से लिया जा रहा है। साथ ही सभी संबंधित अधिकारियों से जानकारी ली जा रही है और पूरे मामले में जरूरी कार्रवाई की जाएगी। दरअसल इस धोखाधड़ी के कारण लोग काफी परेशान हैं। हालाँकि अब पुलिस मामले की जांच में जुट गई है और पोस्टमास्टर का पता लगाया जा रहा है। वहीं खाता धारकों ने जल्द न्याय मिलने और उनके पैसे वापस लौटाने की मांग की है।